Welcome my friends, welcome in education news only YouTube channel. Friends, आज 11 मई 2024 का बड़ा अपडेट है जो कि sbi clerk 2024 के स्टेट वाइज कट ऑफ को लेकर है। हम स्टेट वाइज कट ऑफ को लेकर बात करेंगे, साथ ही साथ हम रिजल्ट की जो लेटेस्ट अपडेट आई है उसको लेकर बात करेंगे, क्योंकि आज की रिसर्च में रिजल्ट को लेकर बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है। तो देखिए फ्रेंड्स, आपका जो रिजल्ट नहीं आने का कारण क्या है वो मैं आपको समझा देता हूँ। अभी हाल ही में आरटीआई ने जो है एक फ़ाइल अपने को बताई है, जिसमें उन्होंने ये बताया है कि लद्दाख के अंदर जो है बहुत सारे स्टूडेंट का एग्ज़ाम लेना रह गया था। इस कारण जब तक लद्दाख के बच्चों का sbi clerk का एग्ज़ाम नहीं लिया जाता है तब तक आपका रिज़ल्ट को जारी नहीं किया जाएगा। तो रिज़ल्ट की यही अपडेट है फ्रेंड्स, आपको जो है बिल्कुल थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। लेकिन हमने कुछ टीचर और एक्सपर्ट की राय ली है, उन्होंने ये बताया है कि वो पंद्रह पंद्रह जून के आसपास जो है इस रिज़ल्ट को जारी किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पर अपन सबसे पहले बात करते हैं आपकी कट ऑफ को लेकर। देखिए फ्रेंड्स, कट ऑफ जो है वो डिफ़िकल्टी के लेवल पर, नंबर ऑफ वैकेंसी पे, अटेंडेंस पे और स्टूडेंट्स की फॉर्म पे। अब देखिए, कुछ कोचिंग के बच्चों ने जो है हम तक मार्क्स शेयर किए हैं, कुछ टीचर ने भी और स्टूडेंट ने सपोर्ट किया है कि सर कट ऑफ इसकी रेंज में जा सकती है। तो अलग अलग स्टेट से अलग अलग बच्चों से हमने जो है डेटा इंक्लूड किया है, उसके माध्यम से हमने कट ऑफ बनाई है। तो अगर आप अंडमान निकोबार से आ रहे हैं तो आपकी कट ऑफ जो है फ्रेंड्स वो फिफ्टी सेवन से लगाकर फिफ्टी नाइन के बीच में रहेगी। अगर आप अरुणाचल प्रदेश से आ रहे हैं तो आपकी कट ऑफ सिक्सटी एट से सेवेंटी टू के बीच की रहेगी। असम वालों का कट ऑफ सेवेंटी से सेवेंटी फोर के बीच में रहेगा। छत्तीसगढ़ का कट ऑफ सेवेंटी फाइव से सेवेंटी नाइन के बीच में। दिल्ली का कट ऑफ एट्टी सेवन से नाइन्टी वन के बीच में। गुजरात का कट ऑफ सेवेंटी टू से सेवेंटी सिक्स के बीच में। अगर हम हरियाणा की बात करें तो इनकी कट ऑफ एट्टी थ्री से एट्टी सेवन के बीच में। अगर हम हिमाचल प्रदेश की बात करें तो इनकी भी कट ऑफ इसके जैसी ही जाने वाली है। हिमाचल प्रदेश की हो गई। अब जम्मू कश्मीर की बात करें तो 75 से 79 की रेंज में जाएगी। कैटेगरी वाइज कट ऑफ कभी भी जारी नहीं की जाती है, ऑल इंडिया की मेरिट बनती है। झारखंड वालों का जो कट ऑफ है फ्रेंड्स, अपन बात कर रहे हैं झारखंड वालों के लिए, तो 63 से 67 के बीच की कट ऑफ जाएगी। अगर हम कर्नाटक की बात करें तो 68 से 72 के बीच की कट ऑफ। अगर अपन बात करें केरला की कट ऑफ के बारे में तो सेवेंटी सिक्सटी फोर से 68 के बीच में। और अगर अपन एमपी की बात करें तो 76 से लगाकर सेवन अस्सी के बीच की कट ऑफ रहेगी। महाराष्ट्र का कट ऑफ 74 से 78 के बीच में। मणिपुर का कट ऑफ यहाँ पर 68 से 72 के बीच में। उड़ीसा का कट ऑफ 76 से सेवेंटी सॉरी अस्सी के बीच में। पुडुचेरी का कट ऑफ फ्रेंड्स यहाँ पर 70 से 74 के बीच में। पंजाब स्टेट का कट ऑफ यहाँ पर 82 से 86 के बीच में। अगर हम राजस्थान की बात करें तो 78 से 82 के बीच में। सिक्किम का कट ऑफ 66 से 70 के बीच में। तमिलनाडु का कट ऑफ 76 से 80 के बीच में। यूपी का कट ऑफ 80 से 84 के बीच में। और उत्तराखंड का भी यही रहेगा। वेस्ट बंगाल का कट ऑफ 78 से 82 के बीच में रहेगा। लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।